हाई स्टुडेंट्स मेल्गों माई इन्टों केनल संजीव टेक्निकल इस्टुडेंट्स आप सबी सिल जाए से कि आप माय चैनल को सर्स्क्राब करना है और एक आइकन दाहर देता कि जो आगे वीडियो अपलेड़ों मनके बाटनिसेंस अपको बिलते रहें इस्टुडेंट्स इस वीडियो में हम पार्शियल फ्रेक्शन्स के दौरा इंटिग्रेशन निकालना सिखेंगे तो यहाँ पर कोई एक्जाम्पल में हम ले लेते हैं इंटिग्रेशन एक्स अपॉन एक्स प्लस बन एक्स प्लस टू डी एक्स यह कोई एक्जाम्पल है तो इसको हम partial fraction से solve करेंगे तो partial fraction पर मैं एक वीडियो बना चुका हूँ उस वीडियो को आप description में देगी link पर click करके देख सकते हैं तो हम यहाँ पर यह जो function है fx equal to x upon x plus 1 x plus 2 इसको partial fraction में तोड़ लेंगे अलग तो यहाँ पर जो यह fraction है इसमें जो denominator है यह इसके two parts है तो यह प्रतिक part है वो एक linear form में है तो यहाँ पर इसको a upon x plus 1 plus b upon x plus 2 इस तरीके solve किया जाएगा यहाँ पर हम lcm लेंगे तो यह जाएगा x upon x plus 1 x plus 2 एक्वल टू एक्वल टू एल्सियम लेंगे तो एक्स प्लस 1 x plus 2 lcm आ जाएगा इनका इसका multiply किया जाएगा इसमें एक्स प्लस 2 प्लस बी एक्स प्लस बन का multiply करेंगे अब यहाँ से यह डेनमेंटर सेम हो रहा है तो जिसका numerator होगा वो यक्कल हो जाएगा एक्स प्लस 2 बी एक्स प्लस 1 multiply करेंगे एक्स इक्वल टू एक्स प्लस 2 ए प्लस बी एक्स प्लस बी एक्स इक्स प्लस बी एक्स प्लस बी एक्स प्लस बी अब यहां से हम एक्स की जो कोफिशेंट है और जो कॉंस्टेंट टर्म है उनको हम compare करेंगे तो यहां पर जो एक्स का कोफिशेंट है वो एक्स का कोफिशेंट है और इधर एक्स का कोफिशेंट बन है तो यहां से हो जाएगा एक्स बी एक्स प्लस बी एक्स प्लस बी एक्स प्लस बी एक्स प्लस बी एक्स बाप्त हो गए दोनों को solve करेंगे और ए और बी के मान नि इस equation में से इसको हम लेस करेंगे तो यह minus का यह जीरो है कोई फर्क नहीं पड़ेगा इस पर यह cancel एड़ करने पर इन दोनों को एड़ करेंगे तो minus 2 में से जाएगा तो minus का a equal to 1 a equal to हो जाएगा minus का 1 एक value जो हम b में put करेंगे यह first equation में तो यहां पर a equal to minus 1 होने plus b equal to 1 तो यहां से b equal to हो जाएगा बन को इदर ले जाएगे तो minus 1 इदर plus हो जाएगा तो 2 हो जाएगा तो a और b की value यहां से हमने निकाल ली fraction में हम put करेंगे यह fraction निकाल ली तो यहां पर हो जाएगा यह x upon x plus 1 x plus 2 equal to a upon a की value minus 1 upon x plus 1 plus b upon b की value 2 2 upon हो जाएगा x plus 2 तो यहां से जो यह function दिया गया था है तो उसको मैंने partial fraction में यहां से तोट लिया अब हम इसका integration निकाल सकते हैं integration x upon x plus 1 x plus 2 dx equal to integration minus 1 upon x plus 1 जो मैंने partial fraction में change किया था उसी फोरम में लिके दिया मैंने integration 2 upon x plus 2 dx अब यहां से यह minus 1 upon x plus 1 है तो मैंने निकाले लिया 1 upon x plus 1 का integration निकालेंगे तो यह हो जाएगा log x plus 1 यहां से यह minus cutter में अब यहां पर यह 2 जो आगे है यह log में आगे पावर में पहुंच जाएगा यह जाएगा log x plus 2 का square और यह minus का है log x plus 1 plus c minus में log होने पर यह divide हो जाता है तो log x plus 2 का all square upon x plus 1 plus c यहां से हमने यह integration निकाल लिया अब इसी तरीके हम कोई दूसरा example ले लेंगे एक्जामपर नमबर 2 यहां पर हम ले लेते हैं यह 1 upon x square minus 9 यह integration है अब इसको हमें integration निकालना है इस function का तो यहां पर जो x square minus 9 है यह जो denominator है इसके हम factor करेंगे पहले तो factor यहां पर हो जाएंगे x square minus 9 है 9 3 का square होता है तो x minus 3 x plus 3 dx यह हो गया आप उसी तरीके से फिर से हो जाएगा यहां पर यह linear हो रहे है यह जो factor है वो linear है तो यहां से जो process होगी change करने की partial fraction में x minus 3 x plus 3 equal to a upon x minus 3 plus b upon x plus 3 LCM लेंगे तो यहां से जो जाएगा यह 1 upon x minus 3 x plus 3 equal to LCM x minus 3 x plus 3 इसका multiply इदर करेंगे इसका इदर जब a में multiply किया जाएगा x plus 3 का plus b और b में multiply होगा x minus 3 का यहां से denominator same हो रहे है यह numerator को compare करेंगे तो 1 equal to यह जाएगा a x plus 3 plus b x minus 3 multiply करेंगे तो 1 equal to a x plus 3 a plus b x minus 3 b 1 equal to x common तो a plus b यहां से यहा रहा है यहां से b और x common ले लिया constant जो है वो है 3 a minus 3 b compare करेंगे कोफिसेंट को तो यहां पर जो x का कोफिसेंट है वो a plus b है यहां से जाएगा a plus b equal to 0 first equation हो गया यह अब एदर constant term जो है वो 3 a minus 3 b एदर बन है तो यह जाएगा 3 a minus 3 b equal to 1 3 common लेके divide करेंगे तो a minus b equal to 1 upon 3 और a plus b equal to 0 दिया है a plus b equal to 0 दॉना equation को एड़ करेंगे तो यह भी cancel हो जाएगा और 2 a equal to 1 upon 3 यहां से यहां से 2 a equal to 1 upon 3 जागया दोना equation को मैंने add किया तो भी cancel हो गया और a a 2 a हो गया और यह बना पूं 3 तो गड़ दिवाड कर रहेंगे तो a equal to 1 upon 6 आ जाएगा तो a equal to 1 upon 6 जो फर्स्ट equation था a plus b equal to 0 minus का भी यहांने v equal to minus का a और a की value जो हो 1.6 तो minus का 1 upon 6 हो जाएगा भी तो यहां से निकल के आएगा यह integration 1 upon x square minus 9 dx equal to integration a upon a की value जो है 1.6 x minus 3 plus b upon b की value minus का बना पूं 6 x plus 3 तो यहां से इस बना पूं 6 बाहर ले लेंगे तो बचेगा बना पूं x minus 3 dx यहां minus का बना पूं 6 बाहर ले लेंगे बना पूं x plus 3 dx इंटिग्रेशन करेंगे इसका तो 1 upon 6 इसका बजाएगा लॉग x minus 3 minus 1 upon 6 log x plus 3 plus c रिकॉंस्टेंट आ जाता है 1 upon 6 को मन ले सकते हैं और यहां से बचेगा log x minus 3 upon x plus 3 plus c यहां से इंटिग्रेशन लेका लिया इसी तरीके से कोई अगला एक्जामपल लेंगे हम एक्जामपल लंबर 3 यहां से हमने ले लिया इंटिग्रेशन 3 x minus 1 upon x minus 1 x minus 2 x minus 3 अभी इस एक्जामपल में जो नीचे डेनोमिनेटर है उसमें 3 फेक्टर है यह कुछ उनसे डिफरेंट है तो यहां पर इसको हम पहले पारिसल फ्रेक्शन में चेंज करेंगे तो यह जाएगा 3 x minus 1 equal to 3 x minus 1 upon x minus 1 x minus 2 x minus 3 यहां पर फंक्शन लिख लिया मैंने यह अब इसको हम पारिसल फ्रेक्शन में चेंज करेंगे तो यह हो जाएगा a upon अभी यह तीनों linear है यह तीनों factor जो है linear है तो इसके लिए हम a upon x minus 1 plus b upon x minus 2 plus c upon x minus 3 LCM ले लेंगे तो यहां पर हो जाएगा 3 x minus 1 upon x minus 1 x minus 2 x minus 3 equal to LCM लेंगे तो LCM हो जाएगा यह x minus 1 x minus 2 x minus 3 multiply किया जाएगा इन दोनों का यह में तो यहां पर हो जाएगा a x minus 2 x minus 3 b में करेंगे तो b में यह छोड़ करके इन दोनों का किया जाएगा b x minus 1 x minus 3 c में x minus 3 को छोड़ करके इन दोनों का करेंगे C X minus 1 X minus 2 यहां से denominator से मैं cancel numerator को equal करेंगे तो जाए 3 X minus 1 equal to A यहां इन दोनों का multiply होगा X square minus 5 X plus 6 3 to 6 3 to 5 plus V X square minus 4 X plus 3 plus C यहां हो जाएगा X square minus 3 X plus 2 multiply करेंगे तो यह हो जाएगा 3 X minus 1 equal to X square common तो यहां पर A का multiply हो रहा है X में तो A आ गया एदर B का multiply plus B एदर C का multiply यह हो गया X का multiply करेंगे यहां पर X square का जो कोफिशेंट है वो इदर सुनने है तो यह जाएगा A plus B plus C equal to 0 फर्स्ट एक्स का कोफिशेंट इदर है जो माइनस का 5A माइनस का 4B माइनस का 3C इदर 3 हो रहा है X coefficient 3 के equal हो जाएगा यह हो गया second equation अब third equation लेंगे तो इदर constant है और इदर minus 1 है तो यह फूरा constant है इस minus 1 के equal हो जाएगा 6A plus 3B plus 2C equal to minus 1 यह तीनों equation हमने निकाल लिए अब इनको हम solve करके ABC के मान निकालेंगे तो ABC के मान निकालने के लिए हम तीनों को पहले solve करेंगे equations को तो यहाँ से 3B है इसमें minus 4 ही है पहले इन दोनों equations को हम solve कर लेते हैं इदर से हो जाएगा A equal to minus का V minus का C यह first equations आगया इसको मैंने इदर पच्छांदर कर दिया तो A equal to होगया minus B minus C अब इस A की value को second equation में हम रख देंगे तो minus का 5 है इदर और A की value है वो है minus का V minus का C इस second equation में हम रख रहे है और minus का 4V minus 3C equal to 3 यहां से हमें एक नगया equation प्रप्त हो जाएगा minus 5 का multiply करेंगे हो जाएगा 5B plus minus minus यह प्लस हो जाएगा 5C minus का 4V minus 3C equal to 3 5B में से 4B जाएगा V बचेगा 5C में से 3C जाएगा plus 2C बचेगा equal to 3 यह फर्स्ट equation था और यह second यह third यहां से हमें यह fourth equation प्रप्त हो गया इसके बाद हम जो A की value निकाली इसको थर्ड में रखेंगे अभी A की value मैंने निकाल करके second equation में रखी थी तो यह question प्रप्त हो गया अभी इस A की value को थर्ड़ equation में रख देंगे तो फिप्ते equation में राप्त हो जाए तो यहां से एकी value को हम third equation में रखेंगे third equation है वो है 6A plus 3B plus 2C equal to minus 1 एकी value output कर देंगे इसमें एकी value जो है वो minus का V minus C plus 3B plus 2C equal to minus 1 multiply करेंगे minus का 6B minus 6C plus 3B plus 2C equal to minus 1 solve करेंगे 6B में से 3B जाएगा minus का 3B 6C में से 2C जाएगा minus का 4C equal to minus 1 minus common common लेके minus से minus कट कर सकते हैं तो यह जाएगा 3B plus 4C equal to 1 यह fifth equation हो गया और fourth equation था वो 2B sorry B plus 2C equal to 3 वो है B plus 2C equal to 3 अब यहां से हमें दिख रहा है इसमें 4C यह इसमें 2C अगर इस equation में 2 का multiply करते हैं तो C का को जो coefficient है वो equal हो जाएगा तो यहां से हम 2 का multiply कर देंगे इसमें तो जाएगा 2B plus 4C equal to 6 यहां से यह नया equation प्राप्त हो गया मुझे इस equation को अगर इसमें से less कर दें तो 4C cancel हो जाएगा तो यहां से हम 3B plus 4C equal to 1 यह उपर वाला equation जाएगा इसके नीचे लिए अब इसको हम less कर देंगे तो इसके जो चिन्न है वो change हो जाएगे अब यहां से 4C cancel add करने पर 3B में से 2B जाएगा तो माइनस का भी बचेगा यह तर एड़ करेंगे तो 6 में से बन जाएगा 5 यहां से B equal to minus 5 आ गया यह B की value हो गई इस B की value को equation number 5 में भी हम put कर सकते हैं B और C दिया है B की value put करेंगे C की value निकल आएगी यहां से हो जाएगा 3B B की value minus 5 plus 4C यह 5th equation में हम put कर रहे हैं equal to 1 multiply करेंगे 5 3 15 plus 4C equal to 1 4C equal to 15 को यह दर लेके आएगे तो 15 plus का हो जाएगा अब 1 16 हो गया 4 4 जा 16 C equal to हो गया 4 यहां से C की value मैंने निकाल ली अब C और V की value जो निकाल ली है वो हम इसमें put करेंगे equal to V निकाला था minus V minus C B और C की value रख देंगे तो A की value निकल आएगी equal to minus B और B वो minus 5 है और minus पहले से तो 5 हो जाएगा minus C C की value 4 यहां से 1 यह तीनों value जिसमें निकाल ली हमने इसके बाद इसको हम fraction में रखेंगे जो fraction थी वो थी 3x minus 1 upon x minus 1 x minus 2 x minus 3 तो यहां पर था A upon A की value जो निकाली है वो है 1 upon x minus 1 प्लस B upon और जो B निकाला है वो है minus 5 यहां पर हो जाएगा minus 5 upon x minus 2 c की value है 4 upon x minus 3 c 4 है इस तरीकी से हमने यह partial fractions निकाल लें इंटिग्रेशन निकाल सकते हैं यह उसे इंटिग्रेशन लगाया अब इस इंटिग्रेशन को अलग-अलग निकाल लेंगे तो यह जाएगा इंटिग्रेशन बन अपॉन x minus 1 dx minus 5 5 constant है वार ले लिया मैंने यह तर रोजाएगा बन अपॉन x minus 2 dx 4 constant है वो भी वार ले लिया बन अपॉन x minus 3 dx तो यहां से x minus 1 का इंटिग्रेशन करेंगे तो यह जाएगा log x minus 1 minus 5 x minus 2 का करेंगे वो जाएगा log x minus 2 plus 4 x minus 3 वन अपॉन x minus 3 का log x minus 3 plus c constant इस तरीके से इंटिग्रेट कर लिया इसको अब इसको हम सॉल्व करके एक पद में लिखेंगे तो यहां पर हो जाएगा log x minus 1 पावर जो आगे संख्या होती वो पावर हम पहुंच जाती है तो हो जाएगा minus का log x minus 2 to the power 5 4 भी आगे ले जाएगा log x minus 3 to the power 4 plus c जो minus में होता है वो अपन में आता है और प्लस में मल्टिपलाई यह लोग के नियम है तो लगाएंगे इसमें log x minus 1 और यहां पर भी यह प्लस है तो यह जाएगा एक्स मैनस 3 की फावर 4 यह मैनस में अपन में आ जाएगा x minus 2 to the power 5 plus c यहां से solve कर लिया और कोई अगला एक्जामपल लेते हैं कोई इससे डिफेरेंट लेते एक्जामपल तो 1 minus x square upon x 1 minus 2x यह एक्जामपल ले लिया यह कुछ डिफेरेंट है उससे इसको हम कैसे solve करेंगे तो यहां पर हम partial fraction में change करने से पहले हम यह देख लेते हैं कि जो numerator है उसकी power और denominator की power same या numerator से denominator की power कुछ ज़्यादा तो नहीं है यानि जो उपर अंस है और नीचे हर अंस की power जो है गहात अंस की गहात जो है वो हर की गहात से कम होनी चाहिए बराबर या ज़्यादा नहीं होनी चाहिए तो यहां पर हम देख रहे हैं यहां जो अंस है उसकी गहात दो है नीचे जो हर है हर की गहात भी दो है क्योंकि multiply अगर हम करेंगे तो यह x minus 2x square आ जाएगा तो यहां पर भी गहात दो यहां पर भी गहात दो सेम गहात हो रही है जबकि ऐसा नहीं होना चाहिए अंस की गहात कम रहनी चाहिए एक्वल या ज्यादा नहीं होनी चाहिए तो इसके लिए हम क्या करते हैं पहले इसका multiply करेंगे इसमें divide करते हैं तो इसको हम लिखेंगे 1-x square upon x का multiply करेंगे x-2x में करेंगे 2x square dx अब यहां से दोनों की power सेम हो रही है अगर uns की घात जादा हो इससे तब भी यह नियम लागू होता है बराबर होने पर भी लागू होता है कम अगर हो तो नहीं होता है तो हम सीदा सीदा partial fraction में change कर सकते हैं तो यहां पर partial fraction में change करने से पहले हम uns की घात को हर की घात से कम बनाएंगे कैसे बनाएंगे हम यह जो हर है इसका uns में भाग देंगे तो यहां पर x minus 2x square का भाग देंगे हम 1 minus x square में अब डिवाइड करने के नियम आपको पता है 9th में और High School में पड़े हैं तो वो ही नियम है यहाँ पर हम apply करेंगे तो यहाँ पर यह first term में उसको हम 1 1 लेके आना है तो 1 लाने के लिए हम 1 upon x का multiply करेंगे x में जब x का multiply 1 upon x में होगा तो बन आ जाएगा 1 upon x का multiply जब हम minus 2x square में करेंगे तो minus का 2x आ जाएगा x x cut हो जाएगा इसके बाद हम less करते हैं तो minus यह plus यह cancel हो गया अब यहाँ पर बचा minus का x square plus 2x इसके बाद हम यहाँ पर कोई ऐसी संख्या लेंगे कि यह first term जो है वो same आ जाए तो first term same लाने के लिए minus 2x square हो जाएगा तो minus x square आ जाएगा तो यहाँ पर हम plus 1 upon 2 से multiply करेंगे इसमें तो यहाँ पर जब इसमें पहले करेंगे हम 2 से 2 cut हो जाएगा minus x square हो जाएगा जब 1 upon 2 का इसमें multiply किया जाएगा जाएगा x upon 2 उसके बाद जिन परिवर्दित करते हैं तो यह minus से plus हो जाएगा plus minus add करने पर यह cancel यहाँ पर 2x में से xy2 less करेंगे तो यह बचेगा 3y2x यहाँ से 3y2x हो गया अब यहाँ पर इसको हम लिखेंगे तो यह जो है कुषेंट है यह reminder और यह divisor तो इसमें जो होता है कुषेंट को हम पहले लिख लेते हैं 1 upon x plus 1 upon 2 plus reminder upon divisor तो यहाँ पर यह function जो फूरा लिखा जाएगा वो इस तरीके से लिख सकते हैं 1 upon 2 plus 1 upon x plus 3 by 2 x upon x को मल लेंगे यह बचेगा 1 minus 2 x x cancel हो जाएगा यहाँ पर होगा यह 1 upon 2 plus 1 upon x plus 3 by 2 1 minus 2 x अब हम इसका integration निकालना है यहाँ पर जो function था उस functions का integration निकालना है तो यह अलग अलग integration हम लग सकते हैं अब यहाँ पर जो 1 upon 2 का integration होगा तो वह हो जाएगा 1 upon 2 x यहाँ पर 1 upon x का करेंगे तो यह जाएगा log x plus इसका करेंगे तो 3 by 2 constant है भार यह 1 upon 1 minus 2 x है तो इसका integration होगा log 1 minus 2 x upon minus 2 minus 2 यह x का coefficient है x का जितना coefficient होता है उसका divide किया जाता है तो यहाँ पर x के साथ जो multiply में वो minus 2 है तो उसका हम divide करेंगे plus c यहाँ पर होगा यह x upon 2 plus log x mode में भी रख सकते हम इसको minus multiply करेंगे 3 by 4 log 1 minus 2 x plus c यहाँ से हमने इस तरह के से integration निकाल लिया है कोई अगला example हम ले लेते हैं जो इससे भी different हो तो यहाँ पर हम लेते हैं example 3x minus 2 upon x plus 2 whole square अब इसका नियम कुछ अलग है अलग तरीके साल होगा यह तो पहले हम partial fraction में change करेंगे तो यहाँ 3x minus 2 upon x plus 2 whole square अब यह अलग यह अलग तरीके साल होगा यह तो पहले हम पार्सिल फ्रेक्शन में चैंज करेंगे तो यहाँ 3x minus क्यों है क्योंकि ऊपर जो है देख रहा है एक घात का आई और हर जो है वो दो घात का है तो यहाँ पर हमें टिवाइड नहीं करना है क्योंकि अंस की घात हर की घात से कम है तो यहाँ पर इसको हम a upon x plus 2 plus b upon x plus 2 whole square इस तरीके से लेख सकते हैं अब यहाँ पर जो गुड़न खंड है यह फैक्टर जो है x plus 2 इसकी पावर 2 है यहाँ यही गुड़न खंड दोवार है तो यहाँ पर यह नियम होता है कि जो फैले x plus 2 a upon लिख लेते हैं फिर b upon x plus 2 का वड़ी हाथ के रूप में लिखा जाता है इस तरीके से हम इसको सॉल्व करेंगे यहाँ पर हो जाएगा यह 3x minus 1 upon x plus 2 whole square LCM लेंगे यहाँ पर x LCM जो आएगा वो x plus 2 whole square इतना ही आएगा आप यहाँ पर x plus 2 पहले से है और एक पावर की कमी इसका multiply हो जाएगा x plus 2 plus यह पूरा है तो यहाँ पर b ही रहेगा solve करेंगे इसको cancel यह 3x minus 1 equal to multiply करेंगे इसमें ax plus 2a plus b यहाँ से x का जो coefficient 3 हो रहा है तो a equal to 3 coefficient x का a है इदर x का 3 थी है यहाँ से equal हो गया इदर constant है वो 2a plus b इदर constant minus 1 a की value इसमें put करेंगे 326 हो जाएगा यहाँ से a की value 3 है 3 इसमें जब एक जगे रखेंगे तो 326 हो जाएगा प्लस b equal to minus 1 तो b equal to यहाँ से हो जाएगा इदर लेके आएगे 6 को तो minus 1 minus 6 minus 7 हो जाएगा अब इसको हम fraction में निकालेंगे और जो fraction थी वो थी 3x minus 1 upon x plus 2 का whole square इसकी partial fractions जो होगी a upon और a की value जो है वो 3 है तो 3 upon x plus 2 plus b upon तो b की value है यहाँ दर d x b की value minus 7 upon x plus 2 whole square d x इसको solve करेंगे 3 constant भार ले लिया मैंने d x upon x plus 2 minus 7 constant भार ले लिया d x upon x plus 2 whole square यहां से 3 1 upon x plus 2 का integration करेंगे तो log x plus 2 हो जाएगा minus का 7 यहां से 1 upon x plus 2 whole square यहां x plus 2 equal to t माल लेंगे हम by displacement method यहां से x plus 2 equal to t differential करेंगे तो जाएगा d x 2 का 0 equal to dt यहां से dx equal to dt हो गया और x plus 2 equal to t तो t square हो गया जाएगा 3 log x plus 2 minus 7 अब इसका integration जो होगा यह उपर टी जाएगा माइनस माइनस प्लस हो जाएगा प्लस 7 upon t की पावर माइनस बने नीचा जाएगी गट्टे में t plus c अब टी की वैल्लू रख देंगे 3 log x plus 2 plus 7 upon और जो t की वैल्लू है वो है x plus 2 plus c इस तरीके से यह solve हो गया इसकी बाद कोई अगला example ले लेते हैं कॉस एक्स अपन बन माइनस साइन एक्स टू माइनस साइन एक्स इंटिग्रेशन है इसको हम solve करेंगे तो यहां पर हम यहां दिख रहाई साइन एक्स की जगे अगर आम T मालने we can 7x इक्सी करेंगे तो कॉस एक्स आएगा यहां से हम दिपफिलेश्मेंट मेठार से हम करेंगे सको solve तो यहां पर मालन लिए हमने sin x equal to t differential करेंगे तो sin x का cos x dx equal to dt तो यहां से जाएगा cos x dx equal to dt हो गया upon 1 minus sin x equal to t 2 minus sin x equal to t अब यहां से वोई form बन रही है partial fraction वाली तो पहले इसको पार्शल fraction में change करेंगे तो यह जाएगा integration a upon 1 minus t dx plus integration sorry इदर dt की फॉर्म है तो यहां x नहीं t लिखेंगे dt upon 2 minus t अब इसको हम solve कर देंगे तो यहां से हो रहा है 1 upon 1 minus t 2 minus t इदर हो जाएगा यह a lcm ले ले लेंगे दर 1 minus t 2 minus t 2 minus t का multiply करेंगे a में plus इदर b upon तो यह जाएगा b में multiply करेंगे 1 minus t का अब इसको हम solve करेंगे तो यहां से 1 equal to इसका जो denominator रहे उसे में cut हो जाएगा a का multiply करेंगे 2 a minus a t plus b minus b t 1 equal to 2 a plus b यह constant अलग कर लिया यहां से t common ले लेंगे तो t common ले लिया बचा minus a minus b compare करेंगे तो यहां से हो जाएगा minus a minus b equal to 0 इदर t का कोई term नहीं है यहां से हो जाएगा 2 a plus b equal to 1 minus common लेका अटाएगे तो a plus b equal to 0 less करेंगे cut हो जाएगा 2 a में से a जाएगा a बचेगा equal to 1 a की value जो है बना गई माइनस a minus b equal to 0 minus a equal to b हो जाएगा जिन में लिपरीत होंगे यह तो यहां से निकल गाएगा b equal to minus 1 cut करेंगे यहां से हो जाएगा यह a upon यानि 1 upon 1 minus t dt plus b upon minus 1 upon 2 minus t dt integrate करेंगे इनको तो इसका integration जो निकल गाएगा log 1 minus t upon minus 1 t का जो कोफिचेंट मैंनस मैंने तो मैंनस 1 कड़वाड के जाएगा minus log 2 minus t upon minus 1 यहां पर भी t के साथ जो मल्टिपलाई में मैंनस मैंनस कड़वाड किया plus c तो यहां से हो जाएगा log minus का यह 1 minus t यहां minus minus प्लस हो जाएगा log 2 minus t plus c यह हो जाएगा log log का नियम लगाएगे 2 minus t प्लस का यह और यह minus का तो यह डवाड में जाएगा 1 minus t plus c इनकी वेल्डिपूट करेंगे तो log 2 minus t equal to sin x था upon 1 minus t equal to sin x plus c इस तरह के से हमने partial fractions का यूज़ करके यह integration निकाल ले हैं थेंक यू फॉर वाचिंग दिस व्यूडिए